वेलकम टू जीनियस आईएस जीनियस आईएस की हिट सीरीज में आपका फिर एक बार सौगत है यह सीरीज जो हम बेसिकली स्टेट PCS या UPSC में आने वाले जो रिपेट क्योशन्स हैं जो बहुत इंपोर्टन टॉपिक्स हैं जिनसे बार-बार क्योशन्स आते हैं उनको हमने कमपाइल करके इस सीरीज बनाई है और इसका एक लेक्चर आप लोगों तक पहुंच चुका है यह सेकिंड लेक्चर इस सेकिंड पार्ट इस सीरीज का है आज हम इस पार्ट में हम हमारी इंडियन पॉलिटिक के कुछ हिस्सों को करेंगे जैसे फंडामेंटल राइट हम आज का अगारण करने वाले हैं डेन कुछ special features की हम बात करेंगे और इसी के साथ हम इसको देखेंगे कि हमारे जो इस portion में जो important questions होते हैं वह किस तरीके से आते हैं तो fundamental right अगर हम देखे हैं यह अकेला most important part में से हैं जहां से हर साल एक या दो केशन आते ही आते हैं तो fundamental को हम इसको avoid करना हम लोग करना hem effort नहीं कर सकते इसको बहुत जरूरिया कि जिल्बार बहुत अच्छे से तोस्का कितने तरह के questions इसमें से आते हैं वो हमें पता होने छी है बहुत किशन को Рgen वो पास टाइम होगा जिसको और टाइम चाहिए वह वीडियो को पॉस कर सकता है और जिसको यह लगता है कि हां उसे आता है वो 10 सेंट फॉर्वरड कर सकता है तो हम पहले क्यूशन से चलते हैं और एक अचाने करके आप सबके सामने हैं under which of the following articles Indian constitution guarantees fundamental rights to the citizen in मेंसे किस article article के अंदर हमारे fundamental rights जो हमें मिलते हैं constitution में इन articles में से कहां पर हैं तो यह चार options आर्टिकल 12 to 35 12 to 30 15 to 35 14 to 32 इन चार options में आपको एक option बताना तो आपको दस सेकेंड जैसा हमेशा मिलते हैं तो यह दस सेकंड मिलेंगे और इसका सॉल लपने कोशिश कीजिए बहुत सारे बहुत सारे स्टूदेंट्स ने इसको बहुत सही बता होगा क्योंकि बहुत बेसिक क्यूर्शन questions में से एक एक हमारा fundamental rights हमारे Constitution में एक question इसके अलावा जो बनता है वो बनता है कौन से part में दिये गए हैं तो हमारा part 3 of the constitution वो deal करता है fundamental rights से part 3 of the constitution हमारे constitution का भाग तीन part 3 हमारे fundamental rights से deal करता है और इस पार्ट 3 में हमारे आर्टिकल 12 से लेकर 35 तदिये गए हैं कहां से कहां तक है 12 to 35 तो हमारे जो फंडामेंटल राइट्स ने Constitution में आर्टिकल 12 to 35 में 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 तो हमारे इसका अंसर हो जाएगा वाइग है तो इसमें यह यह बड़ा important question यह कई बार पूछा गया है अलग लग State PCS ने बहुत बार पूछा है कि हमारे कौन से पार्ट में fundamental राइट आते हैं कौन से पार्ट में DPSPs आते हैं कौन से पार्ट में fundamental duties आते हैं तो हम जब आर्टिकल्स को कर रहे हैं एक बहुत common question State PCS पूछता है कि इन articles को उसके अंदर क्या provision है उनके साथ match किजी तो जब fundamental कर रहें तो fundamental rights हमें with article याद हुने चाहिए सभी कि कौन से आर्टिकल में कौन सा fundamental right दिया गया है मैं इसदा following के लिए बहुत important question रहते हैं उसके साथ-साथ ये पार्ट्स भी बहुत पार पूछे आते हैं और एक तीसरा question जो सेड्यूज वह भी पूछे आते हैं जिसको हम आज बबद करेंगे तो पार्ट 3 में fundamental rights और article 12 to 35 हमारे questions और नेक्स्ट के तरफ जो हम चलते हैं तो इंडिन constitution right to freedom वो इन में से किस article में दिए गए राइट तू फ्रीडम सबसे पहली चीज कि हमारे constitution में कितने तरह के rights जो fundamental rights कितने fundamental rights हमारे पास available हैं तो यह सब हमें पता है कि हमारे पास total यह रख भार पहले पूछा गया है कि जब हमारा constitution मेंat हमारे constitution में कितने fundamental rights थे तो originally आगर हम देखें तो हमारे पास कि 7 fundamental rights थे लेकिन आज हमारे पास 6 हैं यानि एक fundamental right delete ہوا है वह कौन सा हुआ है तब तक आप सोचिए उसको question के question के द्वारां करेंगे तो आज हमारे पास च्छे fundamental right है और उन एक उन च्छे fundamental right में से एक है right to freedom वो इन में से किस articles के अंधर आता है यह हमारा question है तो चार option है आपके पास 10 सेकेंड है आप इसको सौल करने कोशिश कीजिए फिर हम आगे चलते हैं बिल्कुल आपने बहुत बहुत बेसिक सा क्योशन है च्छे के च्छे आर्टिकल के हमें आर्टिकल याद होने चीए च्छे 6 चे 6 जो फ्रीडम है रइट टोफ्रीडम है इनसब रइट के हमें आर्टिकल याद होने चीए किюда कि एक कि लिस्ट आपके पास तैयार होनी चीए तो हमारे जो रइट उ फ्रीडम है वह आंटिकल आर्टिकल 13 के उपर important question पूछा आता है कि judicial review की power हमें कहां से मिलती है जुडीशियल review की power हमें कौन से आर्टिकल से मिलती है तो आर्टिकल 13 यह हमें पताओं अच्छिए देन उसके बाद हमारा right to equality आता है आर्टिकल 14 to 18 आर्टिकल 14 to 18 के आता है right to equality और उसके बाद 19 to 20 हमारा आ जाता है right to freedom ठीक है तो हमारा right to freedom हो जाएगा 19 to 20 एक एक के उपर बात करेंगे attention अब यह हमें एक एक करके देखते चलना अब अगला हमारा आता है यह इस तरीके से पूछाता है कि इन में से जो मेंशन किया गया वो किस आर्टिकल में है तो अभी किस चीज़ के वारे पूछ रहा है हमारा इसमें पूछ रहा है in which article eradicates untouchability untouchability को remove करने की बात कौन से आर्टिकल में की गई है and prohibits its practice in any form जो किसी भी रूप में इसकी practice को prohibit करता है untouchability को remove करने की बात कौन से आर्टिकल में है तो जस्ट फाइव सेकिंड्स के आपको मिलते हैं जिसको पता है उसको पता है क्योंकि बहुत सीधा सीधा सा question है तो आप इसको solve कर पाएंगे बिल्कुल बहुत सारे experience में इसको सही भी बताया होगा तो article 17 हमारा हो जाता है हमारे जिसमें हम remove करने की बात करते हैं untouchability को कि भारत से हमें untouchability को हर practice में remove करना है ठीक है एक बहुत important चीज जो fundamental rights के बारे हम पता होने चीए हर fundamental rights के पीछे कुछ ना कुछ restrictions है उनको absolute तरीके से पूरे तरीके से लागू नहीं किया जा सकता कुछ restrictions है जैसे हम अगर equality की बात करें तो equality को पूरी तरीके से लागू नहीं किया जा सक ता कुछ लोगों को special power दी गई है जैसे MPs, MLAs, President इन सब को special power है तो equality तो है नहीं लेकिन वह powers मिली है कुछ restrictions है इसकी वज़े से हुने power के मिली है कुछ restrictions के तहत हम equality के साथ सबसाथ treat नहीं कर सकते जैसे एक example अगर हम देखें right to equality का कि बस में हमने देखा हुआ कुछ seats women के ल reservation होता है वो right to equality के अगेंस्ट है लेकिन वह restrictions में आता है कि हां हम यहां पर right to equality नहीं भी फॉलो करें तो चलेगा क्योंकि constitution में mentioned है तो सारे articles को अगर हम देखें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ restrictions हमें मिलते हैं लेकिन article 17 ऐसा है जिसके अंदर किसी भी तरह का कोई restriction नहीं है तो तो हर form में remove करना है कोई इसके अंदर reasonable restriction नहीं है हर form में remove करना पड़ेगा यह absolute article का एक example है absolute article जो हमारे constitution में है ठीक है चलो हम अगरे question की तरफ चलते है which one of the following is not properly matched इस तरह का question बहुत important है यही इस type के questions ही आपने की इन में से कौन सा properly matched नहीं है तो आपके सामने चार आर्टिक लिखे हुए है तो कौन सा नहीं है आपको दस सेके इसके लिए मिलते हैं पढ़िए शुरुवता टैम आर्टिकल 23 प्रोइबिशन ऑफ ट्राफिक इन हुमेन इंफोर्स लेबर आर्टिकल 24 प्रोइबिशन ऑफ एंप्लायमेंट अफ चिल्डर इन फैक्टरीज आर्टिकल 26 फ्रीडम तु मैनेज रिलीजिस एफेस एंड आर्टिकल 29 फ्रीडम ऑफ एस्टेबिश्मेंट अध्यूर्टिशन ऑफ एड्यूकेशनल इंस्टिटूशन वाइन इन में से कौन सा सही और कौन सा नहीं जिसने पढ़े हैं वो देखते ही बता सकते हैं तो इसमें से हम जैसे एसधे तक हेंगे आर्टिकर 23 से अ의 को रिंटी प्रोहिशन अथ्रेएं सप्राफिक इनнакомेन voor लेबर की बाट करता है इन सब्सार्वर्मेंट इन्स हैं मिर्मेंट प्रोहिशन ओजर एंट्वार्मेंट निईए हैं मेनिस आम आव्श्रावκαल इंवाख्टर्मेंट next article 26 भी बिल्कुल सही लिखा हुआ है freedom to manage religious affairs लेकिन ये जो लिखा हुआ है ये गलत लिखा हुआ है ये आर्टिकल 13 लिखा हुआ है आपर जो provision है ये आर्टिकल 30 का दिया गया है to establish and administer educational institution by minorities minorities को जो हमें freedom दी हुई है to establish educational institution and to administer educational institutions वो आर्टिकल 30 के तहते आर्टिकल 29 नहीं है आर्टिकल 29 में क्या होता है आर्टिकल 29 में minorities को हमने rights दिये हुए है to conserve their language script and culture ठीक है तो यह हमें पता होने चाहिए language script and culture इन चीज़ों को conserve करने के लिए minorities को rights मिलता है आर्टिकल 29 के अंदर तो 30 में यह आ जाता है तो हमारा इसका जो सही अंसर होगा वो जाएगा D क्योंकि यह properly matched नहीं है ठीक है तो D answer हो जाएगा चलिए आज लिए अजिकरिशन की तरफ चलते हैं कि हमारे constitution में fundamental rights का guardian किसे का गया है तो 5 सेकंड आपको मिलेंगे 5 सेकंड में आप इसको बता सकते हैं पार्लियमेंट, प्रेजिडेंट, सुप्रीम कोर्ट और कैबिनेट बिलकुल बहुत सारे बच्चों ने बहुत सही भी बताया होगा इसका अंसर है सुप्रीम कोर्ट कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल 32 के तहित का गया है अगर किसी का भी फंडामेंटल राइट वाइलेट होता है तो उसके पास यह अधिकार है आर्टिकल 32, राइट टू कॉंस्टिटिटिटिट्ट रमेडीज, कि वो सुप्रीम कोर्ट जा सके अपने उस अधिकार को दुबारा से रिएस्टेब्लिश करवाने के लिए ठीक है तो यह हमने बिलकुल सही है एक एक आर्टिकल को भी हम समझेंगे जब इसके पीचर्स को देखेंगे राइट टू प्रॉपर्टी क्या है क्या ही फंडामेंटल राइट है तो यह क्वेशन आपके सामने पांच सेकिंड आपको मिलेंगे राइट टू प्रॉपर्टी क्या है फंडामेंटल राइट नेचरल राइट स्टेटूटर राइट यह लीगल राइट है इसके बारे मे Constitution को लिखा गया था तो हमारे पास seven rights थे उन seven rights में से एक right right to property भी था लेकिन हमने इसको remove किया आज हमारे पास सिरफ छे rights हैं उसके अंदर right to property fundamental right नहीं है अगर इसको remove किया तो कब किया यह question आता है तो right to property was removed by 44 constitutional amendment act of 1978 44 constitutional amendment act of 1978 तो question आता है आज ही fundamental right नहीं है क्योंकि 1978 तक था उसको हटा दिया तो अब right to property क्या है तो इसको remove करके हमने डाला article 300a में अब right to property जो है वो हमारे constitution में तो mentioned है लेकिन part 3 में नहीं है जो rights part 3 में mention होते हैं सिरफ उन्हीं को हम fundamental right कहते हैं तो part 3 में से remove करके हमने article 300a में इसका mention किया तो article 300a है right to property तो वो क्या हो हो गया constitution में कुछ भी चीज में तो constitutional right है हमारा हो ठीक है लेकिन constitutional right को या में नहीं उसके अलावा दूसरा option क्या आएगा नेचरल राइट नहीं statutory right नहीं तो हमारा अंसर बसता है legal right राइट to property हमारा legal right है या फिर एक option आपको अगर कहीं मिले तो हम constitutional right भी इसको कह सकते हैं अगर legal right की जगह पर कहीं पर constitutional right दिया और right to property के लिए तो वो भी सही होगा क्योंकि हमारे आर्टिकल 300 इमेंच का इसको mentioning किया गया है बिल्कुल सही है चलिए हम आगे चलते हैं अगले question के उपर अगला question भाई which of the following right to property has been omitted अभी थोड़ी दर पहले मैंने बताया था 44th constitutional amendment act year कौन सा था 1978 ठीक है चल आगे चलते हैं अब question पर यह question थोड़ी दर पहले discuss किया है लेकिन फिर भी हम एक बार देखते हैं assertion और reasoning का question दो statement है उन दो statement का आपस में कोई relation है या नहीं कोई statement सही है या गलत है वो बताना है तो basically पहला statement बोलता है डॉक्टर अमवेड कर डिस्क्राइब आर्टिकल 32 ऑफ दी constitution as as the soul of the constitution डॉक्टर अमवेड कर ने आर्टिकल 32 को soul of the constitution बोला था क्या बात सही है आपको बताना है second statement यह पड़ता है आर्टिकल 32 प्रोवाइड अगेंस्ट वाइलेशन और फंडामेंटल राइट कि आर्टिकल 32 हमें रेमेड प्रोवाइड करता है जब भी आपका इन दोनों में से क्या आपको कि statement गलत लग रहे है यह दोनों सही है अगर दोनों सही है तो क्या यह दोनों statement आपस में किसी भी तरह relatable है यह आपको बताना है तो 10 seconds का time है पहला option है कि both are true and are any reason is the correct explanation of assertion ठीक है अगला बोथ are true but are is not the correct explanation of the assertion ठीक है चलो हो सकता है भी second C अगर हम देखें तो A true है R false है क्या है सही है D है A is false and R is true तो कौन सा सही है बिल्कुल इसके लिए आपको पता हुना चाहिए आर्टिकल 32 को डॉक्टर बियार अमेड करने soul of the constitution बोला था क्यों बोला था क्योंकि reason यही था आर्टिकल 32 हमें remedy प्रोवाइड करता है कि जब भी आपका fundamental right violet होगा तो आप सीधा सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं आपने उस fundamental right को बाफिस claim करने के लिए और इसलिए डॉक्टर बियार अमेड करने इसको soul of the constitution बोला था दोनों statement सही है और reason is the explanation of the assertion ठीक है तो हमारा option A.S. का सही हो जाएगा ठीक है चली आगे चलते है आर्टिकल 32 के बारे में और भी important चीज़ें जो में पताओने जीए आर्टिकल 32 guarantee देता है fundamental rights की सुप्रीम कोर्ट जाने की हमें आजादी देता है और इसके अलावा आर्टिकल 32 में कुछ rates को mention किया लिया है आप सुप्रीम कोर्ट जाके उन rates को लागू करवा सकते हैं वो rates कौन कौन से हैं पांच rates हैं वो पांचो rates के नाम और उनका meaning हमें बताओना जीए match the following में वो भी आ सकते हैं तो पांचो rates कौन कौन से हैं वो हमने description में भी लिखे हैं अभी थोड़ी देर पहले हम थोड़ी देर बाद हम उसको देखेंगे next question is which of the following statement in regard to the fundamental right mentioned in the constitution of India are correct इन में से कौन से statement fundamental right के रिगार्डी तो fundamental rights के कुछ feature समय पताओने चीए तो उसके बारे में पहला statement यह पर्मानेंट इन नेचर यह देज दे कैन नाट बिए स्टेबलेश्ट कैसे ही है यह आप बताएंगे उसके आद options के हिसाब से कि इन में से कौन से options है they are not amenable as far as their basic philosophy is concerned पुरा स्टेटमेंट पढना और ध्यान से पढने they can be suspended they can be available only to the citizens and not to legal or commercial entities besides being defended by the Constitution of India they are guaranteed by the Supreme Court and the High Quotes as well as president of India तो इन में से कौन गौन सा सही है कौन सा गलत है सारे सही है यह आपको बताने है ठीक है तो 5 seconds और आप options देख लीजिए उस हिसाब से अंदाजा लगाने क्योंकि जैसे मैं पढ़ रहा हूं तो आपको अंदाजा हो जाना चीए कि यह सही है गलत है चलिए 5 seconds में आप डिसाइड कीजिए जिसको टाइम चीओ पॉज कर सकता है वीडियो को ताकि उसको थोड़ा सा टाइम कर जाए बिल्कुल अब हम बात करते हैं पहली चीज़ द्यार पर्मानेंट इंड नेचर क्या ऐसा है अगर पर्मानेंट होते तो राइट टू प्रॉपर्ट को हमारा घलत हो जाता है और जब पहला स्टेटमेंट गलत हो तो यह भी हमारा घलत हो गया यह भी गड़त हो गया अब ऑक्षण बोजए 2 3 त्ची सच सब्सक्राइब कर सकते हैं कि एक सब्सक्राइब था इसमें जो एक important question जो मैंने नहीं लिया लेकिन वह आपको बताना बताना है मुझे important cases जो fundamental rights से related हैं वो कौन-कौन से हैं वो हमें पता होने चाहिए Supreme Court cases पूछे जाते हैं गोलकनाथ case 1967 I.C. गोलकनाथ उसमें कहा गया था कि Parliament cannot amend fundamental rights पार्लियमेंट fundamental rights को टच नहीं कर सकती है तो पूछा जाता है which of the following cases it was said that fundamental right cannot be amended तो answer होना चीए I.C. गोलकनाथ case of 1967 ठीक है ज्यान रहेगा इसके अलावा आज तक कोई ऐसा case नहीं है जिसमें बुला गया हो fundamental right are not amenable इसी के और revise करने के लिए हमारा 1973 का case है केश्वा नंदाबार्ती case जिसे हम basic structure doctrine जहां से evolve वो पता है वो पता होना चीए उसमें बुला गया था fundamental rights can be amended लेकिन उनकी basic philosophy नहीं amend कर सकते जब हमने इस sentence के साथ basic philosophy जोड़ दिया तो ये sentence सही हो गया लेकिन अगर हम इसको सिरफ इतना छोड़ दे दे आर नौट amenable तो ये घलत हो जाता क्योंकि they can be amended ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि fundamental right cannot be amended लेकिन आप basic structure चेंज नहीं कर सकते उस fundamental right की basic philosophy चेंज नहीं कर सकते समझ में आ गया तो इसलिए ये सही है क्योंकि इसके साथ हमने ये जोड़ा हुआ है अगर ये नहीं जोड़ा होता तो ये गलत होता ये सारी चीज़ें हमें पता होने चेंज जब हम MC क्यों attempt करते हैं क्योंकि यहीं हमारी गलतियां होती हैं यहीं छोटी छोटी गलतियां हमारे marks को खाते हैं आगे चलते हैं they can be suspended बिल्कुल they can be suspended emergency के दौरान आपसे आपकी fundamental right छीने जा सकते हैं तो इसी के साथ एक question और हमें पता होना चीज़ें क्या कोई ऐसा fundamental right है जिसको suspend नहीं किया जा सकता हाँ है कौन कौन से article 20 और article 21 यह दो right ऐसे हैं जिने हम in alienable right कहते हैं in alienable right क्यों कहते हैं क्योंकि इन्हें emergency के दौरान भी छीना नहीं जा सकता इन्हें remove नहीं किया जा सकता article 20 और 21 क्या शुरुआत से ऐसे 10 नहीं जब इंद्रा गांधी ने emergency लगाई थी तब उस टाइम पर सारे fundamental right छीन लिये थे हमारे उसके बाद जो next amendment वहा था 44th constitutional amendment act उसमें कहा गया था कि यह दो rights ऐसे रहेंगे जिने आप कभी भी नहीं चीन सकते एमेर्जेंसी के दौरान नहीं चीन सकते तो इसलिए article 20 और 21 को in alienable rights कहा जाता है समझ मैं ठीक है अगला चलते हैं ठीक है यह फोर्थ हमारा सही हो जाएगा पर फोर्थ क्या है यह दे गें वी एवेलेबल ओनली टू सिटीजन नॉट टू लीगल और कॉमर्शिल एंटीटीज को भी राइट्स एवेलेबल हैं अब इसमें छोटा सा केशन हमारे पास आयता है क्या कुछ राइट्स ऐसे हैं जो सिरफ और सिरफ सिटीजन के लिए सिरफ सिटीजन के लिए कौन से अवेलेबल है वो हमें पता हो रही है आर्टिकल 15 आर्टिकल 60 यह नंबर लिख लेना कहीं पर बहुत इंपोर्टन है 15 16 19 29 and 30 यह पांच आर्टिकल ऐसे हैं दोज आर एवेलेबल और ली टू सिटीजन्स यह आर्टिकल सिरफ और सिरफ सिटीजन्स को अविलेबल है यह राइट्स इसलिए सिटीजन होने का फायदा हमारे देश में इसलिए लोग सिटीजन्शिप को कोई पूछ है कि सिटीजन्शिप का फायदा क्या है तो जब हम इंडिया के सिटीजन हैं तो हमें यह एक्स्ट सभी के लिए एविलेबल है चाहे वो फॉर्णर है चाहे वो इंडियान हैं समझ गए तो इसी लिए ये सेंटेंस हमारा गलत हो जाता है यह सबी fundamental right की बात करता है सबी fundamental right तो सब के पास available है citizens के लिए सिरफ और सिरफ अगर हम कहें special क्या है बाकी सब तो citizen के लिए available है लेकिन ये सिरफ citizen के लिए available है ये बाकी किसी को नहीं दिये जा सकते तो ये अब में पताऊने चीए 15, 16, 19, 29 and 30 ये चार आर्टिकल कौन कौन से है आप हमें comment box में लिखके बताएंगे हलांके दिये हुए हैं लेकिन फिर भी आप लिखिए अगर आपको याद आ रहे हैं तो ठीक है अगला देख लेते हैं besides being defended by constitution of India ध्यार guaranteed by supreme court कि constitution of India तो defend करती है fundamental right को लेकिन उसके साथ-साथ इसकी guarantee supreme court के द्वारा दी जाती है बिल्कुल सही है लेकिन high court और president of India भी guarantee देता है क्या नहीं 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 only supreme court of India under article 32 article 32 right to constitutional remedies अगर आपका कोई fundamental right violate होता है तो आप supreme court जा सकते है तो they are guaranteed by supreme court not by high court or president of India ठीक है इसी लिए हमारा fifth घरत हो जाता है तो answer हो जाएगा two and three हाँ two and three only तो be answer हो जाएगा ठीक है चलिए अगले पर देखते है अगला question क्या है what distinguishes supreme court's rights jurisdiction from that of a high court article 32 और article 226 supreme court का rights jurisdiction article 32 से मिलता है और high court को रिट की power जो मिलते है article 226 से मिलते है ठीक है इस तरीके से जब भी question आए आप revise करो दिमाग में कि इससे क्या है क्या चीज होती है इन दोनों की रिट पाउर में क्या difference है वो हमें बताना तो हम statement पढ़ते है आपको 5 second time देंगे और उसके बाद हम इसको solve करेंगे Supreme Court can issue rates for any purpose Supreme Court any purpose के लिए rate issue कर सकता है whereas High Court only for enforcement of fundamental right क्या है सही है सोची थोड़ा बत 5 second आपको मिलेंगे Supreme Court can issue rate against government whereas High Court cannot कि Supreme Court तो government के against rate issue कर सकती है लेकिन High Court नहीं खर सकता क्या बाद सही है आप इसको सोच के बताएंगे इन में से पहला सही है, दूसरा सही है दोनों सही है, कोई भी सही नहीं है ठीक है? तो 5 second आपके पास है सोचीए चलिए यह बहुत confusing से थोड़े से statement होते है तो इनके ओपर ध्यान देना पड़ा ज़रूर है जो इस टैप पर होते है ठीक है? आर्टिकल 32 हमारे fundamental rights में आपता है और अभी तक हम बोलते आए हैं Supreme Court is the guarantor of the fundamental right तो यहाँ पर अगर हम देखें Supreme Court को जो rights दी गई है वो दी गई है only for the enforcement of fundamental right यह उल्टा लिखा हुआ है High Court can issue rights for any purpose High Court के पास जो power है किसी भी purpose के लिए रिट इशू करने की है लेकिन Supreme Court सिरफ और सिरफ enforcement of fundamental right के लिए कर सकता है इसलिए कहा जाता है कि High Court की जो रिट पावर्स है that are wider than Supreme Court रिट पावर्स High Court के रिट पावर्स हर wider than the Supreme Court of रिट पावर्स क्यों क्योंकि Supreme Court तो सिरफ और सिरफ fundamental rights के लिए रिट इशू कर सकता है और High Court any purpose के लिए रिट इशू कर सकता है clear है तो पहला statement उल्टा लिखावा तो यह गलत हो गया सेकर्ड सुप्रीम कोर्ट के रिट इशू कर सकते हैं तो यह sentence भी हमारा गलत है तो इसी लिए इसका अंसर क्या हो जाएगा none ठीक है none हो जाएगा बिलकुल यह भी हमने देखा चलिए अब अगला right to privacy right to privacy को अगर हम देखें यह बड़ा important right to privacy is protected as an intrinsic part of right to life and personal repertory यह statement दिया है और नीचे पुछा हुआ है कि इन में से कौन सा प्रोविजन जो हमारे constitution में है constitution of India में कौन सा प्रोविजन जो है appropriately imply करता है इस statement को यानि कि यह right to privacy कौन से article के अंदर आता है तो यह हमें बताना है article 14, 17, 21 या 24 तो इसमें सोचिए पांच सेकिंड का टाइम आपके पास है बहुत easy सा question है इससे related एक और चीज जो हमें पताना है वो मैं आपको बताऊंगा विल्कुल सही right to privacy हमें article 21 के अंदर मिलता है right to privacy article 21 के अंदर हमें मिलता है और ये इसके लिए जो important चीज जो हमें एक और चीज पता होने चीए पूछा जाता है which supreme court case is associated with the right to privacy कौन से supreme court case में supreme court ने right to life के अंदर right to privacy को भी add किया right to life के अंदर बहुत सारी चीज़े added है अलग-अलग cases में लेकिन right to privacy किस case में add हुआ था वो हमें पता होने चीए that is puttaswami P.U.T.T.A puttaswami case of 2017 ठीक है puttaswami case में right to privacy को right to life article 21 के अंदर जोड़ा गया था ठीक है ये चीज़ हमें पता है अब इसी के साथ हमें जो कुछ और चीज़े पता होने चीए कुछ important cases और पता होने चीए जो आपको लिख रहे है ठीक है सबसे पहला तो हमें पता होने चीए गुलकनाथ case Supreme Court case बड़े important हो जाते है इनकी कई बार तो sequence पूछ रहाता है यह हमारा 1967 में इसमें बोला गया था fundamental rights cannot be amended ठीक है यह question आता है fundamental rights cannot be amended यह किस case में बोला गया था तो गुलकनाथ case था लेकिन उसके बाद उसको reverse कर दिया गया था और केश्वाननदा भारती case में बोला था fundamental rights can be amended लेकिन लोग गलती करके आते हैं केश्वाननदा भारती लगा के आते हैं उसको ठीक है next आ जाएगा केश्वाननदा भारती case केश्वाननदा भारती case में क्या हुआ था हमारा basic structure doctrine ठीक है basic structure doctrine और बोला था कि जब तक basic structure आप change नहीं कर रहे हैं तब तक आप change कर सकते हो fundamental right को but you cannot change the basic philosophy or the basic structure of the fundamental rights or any part of the constitution clear है यह वाँ 1973 ठीक है फिर उसके बाद दो किसे जोर आपको पता होना चीए मेन का गांधी case spelling मने का लिखते हैं उसको लेकिन बोलते मेन का हैं ठीक है मेन का गांधी case मेन का गांधी case में क्या हुआ था article 21 को बहुत broader perspective में देखा जाने लगा article 21 को थोड़ा सा wide गर दिया क्या किया इसमें right to life लिखा है लेकिन वो life कैसे with dignity and choice हमें जीनी है यह हमारे मेन का गांधी case में तो मेन का गांधी case is associated with article 21 यह क्या था इसके अंदर आपको दो चीज़े पता होनी चीए दो question आपके बनते हैं यह basically मेन का गांधी के passport को लेके था कि मेरा जो passport है मेरा अधीकार है मुझे world में कहीं भी जाने का अधीकार है यह इस case को लेके लड़ने गए थे तब उसके अंदर दो चीज़े हमें पता होनी चीए कि right to move हमारे पास है कि हम कहीं भी जा सकते हैं लेकिन अगर हमें outside इंडिया जाना है तो यह अधीकार हमें article 21 से मिलता है लेकिन हमें right to move inside इंडिया करना है यह आंचीकल 21 से मिलता है और स्वरी आटिकल 19 से मिलता है यह दो चीज़े हमें पता होनी चीए right to move outside इंडिया भारत के बहार जाना है तो right to life article 21 से associated है लेकिन वही पर राइट तो मूव इंसाइड इंडिया है इंडिया के अंदर आपको कहीं भी मूव करना है तो आर्टिकल 19 एसोशीटेड है यह चीज़े पता होगी अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमें पता होना चीए अभी थोड़ी देर पहले मनें बताया तुट्ता स्वामी case for right to privacy यह तीन चार है जो important है वैसे बहुत सारे है लेकिन तीन चार जो बहुत important है वो यह है और उनसे related क्या-क्या चीज़े हैं वो भी मैंने आपको बताई और यह as it is आपके पास notes में यह screenshot लेके आप इसको कर सकते हैं यह बहुत important है वैसे में writing नहीं समझ में आएगी तो आप अपने नोट्स बनाए ज्यादा बहतर होगा लिखेंगे ज्यादा समझ में आए ला ठीक है चलो यहां तक हो गया अब यह मैंने कुछ notes आपको दिये हुए हैं ताकि आप revise करें तो आप डाल देंगे वहां से आप ले सकते हैं तो हमारा right to equality सबसे पहला 14-18 आर्टिकल के अंदर कौन कौन से आर्टिकल से क्या related वह हमें लिख दिया 19-22 right to freedom हो जाता है 19 कौन सा है 20 कौन सा है 21 कौन सा है 22 कौन सा है एक बार पढ़ देना important चीज़े में यहीं लिख दिये सारी क्या क्या है पता होना चाहिए 29-30 right to minorities है जैसा आप अब यह question में किया था 29 तो बोलता है to conserve language script and culture उसके लिए minorities को rights देख रहे हैं लेकिन 30 बोलता है to establish and administer educational institutions ठीक है यह चीज़े पता है तो हम आगे चलते हैं उसके आद article 32 यह रख आर्टिकल 32 right to constitutional remedies यह हमारा च्छटा sixth fundamental right है और एक right जो हमारे पास और था वो था right to property जो हमने remove कर दिया 44th amendments है यह हमारे कौन से article में था article 31 में था आज कहां पर है हमारे article 300a में है ठीक है इतनी चीज़े पता है बस आपके fundamental rights cover है इसके जो features हैं जो मैंने अभी बता है वो यहां लिख दिया है क्या क्या है कि कुछ fundamental rights जो सिरफ और सिरफ citizens को available हैं वो कौन-कौन से हैं वो आपको पता होने चीए some of the fundamentals are available to all citizens कौन-कौन से 15, 16, 19, 29 and 30 ठीक है इलिख लेना यह सिरफ citizens को हैं इसके अलावा बाकी सब के लिए अविलेबल हैं citizen plus foreigners ठीक है second is fundamental right absolute नहीं होते हैं उनको हटाया भी जा सकता है उनके ओपर reasonable restrictions भी है एक और word आता है they are not sacrosanct ऐसा नहीं है कि वो इन वाइलेबल है उनको वाइलेट किया जा सकता है ठीक है अलग-अलग reasons के द्वारा तो not sacrosanct यह word भी आद रखना fundamental rights are not sacrosanct ठीक है question आएगा fundamental rights are sacrosanct is this statement correct और wrong तो आप क्या लगाएंगे क्योंकि fundamental rights are not sacrosanct और not absolute अगला आता है कि fundamental rights are justiciable यह important क्यों है क्योंकि इसके अगला पार DPSP वो non-justiciable है यह justiciable होते है fundamental duties non-justiciable है लेकिन fundamental rights are justiciable ठीक है यह ध्यान रहेगा इसका मतलब वह आता है they can be enforced by courts अगला क्या है फंडामेंटल राइट्स को अमेंड किया जा सकता है या नि किया जा सकता है फंडामेंटल राइट्स कैन भी अमेंड़ेड वाय पार्लियमेंड लेकिन only if the amendment does not alter the basic structure of the constitution वह amendment basic structure को टच नहीं कर रहा तब तक मुसे टच कर सकते है ठीक है क्लियर अगला क्या है कि फंडामेंटल राइट्स ऑफ दी इंडिन पॉंस्टिटूशन उन्हें हम सस्पेंड कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं they can be suspended during emergency लेकिन 20 or 21 can not be suspended ठीक है क्लियर एप्लिकेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स केन बी रेस्टिक्टेड फंडामेंटल राइट का अप्लिकेशन कहीं जगह पे रेस्टिक्ट कर दिया आता है जैसे कहीं पे अगर हम मार्शल लाव लगा देगा वहां पर फंडामेंटल राइट्स नहीं लागू होते हैं यह इंपोर्टेंट फीचर्स हैं जो आप पढ़ोगे जो आपको बहुत फास्ट रिवीजन के लिए आखे काम में आएंगे एक वार इस वीडियो को देख लिया और फिर उसका पीडियो को रिवाइज करने में आपको पंदरा मिनिट से जी जादा नहीं लगेंगे 15 मिनिट में आपके फंडामेटर राइट हो जाएंगे शेडूल को जाएंगे एक अधा फीचर भी कवर हो जाएगा जैसा मैंने बोला था एक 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 अधा एक आधा फीचर से रिजैसे मां हर एक वीडियो में लात करा हूँगा है यह हमारे पा करवानी है तुम एंडेमस की रिट इशू होती है अगला है को वारंट हो वाइवाट और वाट ऑफारेटी कि किस वारंट से किस ऑफारेटी से तुम इस कुर्सी पर बैठे हो मुझे जवाब दो कि तुमने गलत जगह तुम यहां तुम अपना गलत अधिकार जमा रहे हो तो किस ऑफारेटी से इस के ऊपर काम करो या हमारे पास ट्रांसपर करो ठीक है यह इंपॉर्टन है और उसके अंदर क्या चीज़ है मैंने आपको आप इसको देख सकते हैं ठीक है बहुत जल्दी आपका रिवीजुन हो जाएगा पांच ओड़ेट्स मैंने एक जगह पर लग जाता हूं और इसका अंसर करने ही कोशिश करना फिर मैं इसको एक्स्प्रेंड करता हूं ठीक है चलो वीडियो पॉस कर लीजिये जिसको पढ़ना है ठीक है चलो अब इसका अंसर करने एक खोशिश करते हैं बहुत लंबे-लंबे स्टेटमेंट है इसलिए मैंने ज्यादा कमपोनेंट से एवیलेबल हों मैं कौन-कौन सा लिख लेते हैं सबहुंक से पहली चीज वहां की दिफाइंड टैरिटरी के दूसरी चीज्ज इस टैरिटरी में रहने वाली पॉपुलेशन होनी चीज़ उस जगह पर रहने वाले कुछ लोग होने चीज़ जो कहें कि हम यहीं के हैं तीसरी चीज वहां पर शाशन चलगा हो किसी भी तरह हो सकता है चाहिए वाजा शाशी निकरता हो चाहिए वाट डेमोक्रेसी हो चाहिए सब्सक्रामा ओका किसी ने किसी तरह कि फॉपॉलेटिकरल सिस्टम ना पर होना चाहिए यानि एक टाइप और नमर्मन्टपकर होनी चीज़ जो उस जगह को फेसा जर्शन कर रही हो जाप उस जगह पर शाशन कर रही हो और चौती चीज़ वहाँ पर important है कि वहाँ पर sovereignty होनी चाहिए यानि वो किसी के अंदर ना है वो अपने आपने एक आजाद एरिया होना चाहिए ठीक है यह चार component अगर किसी के वास हैं तो वो अपने आप स्टेट कहला सकता है अलंकि पांच वाग चीज भी जोड़ी जाती है एक पांच वी चीज यह जोड़ी जाती है कि उसको इंटरनेशनली रिकवनाईज घर नज़र होगी है ऐसा नहीं है कि आज को स्टेट अलग हो के बोल दे कि मैं तो नया देश हूँ मैं तो नया स्टेट हूँ बहार के देश भी तो माने कि हां तुम स्टेट हो तो वो जोड़ा जाता है लेकि डेफिनेशन में हम उसको लिख होता है उसकी डेफिनेशन क्या है उसके चार कंपोनेट क्या है तो वो इस चीज़ को आसानी से कर सकते हैं पहला स्टेटमेंट पढ़ेंगे तो हमें अंधाजा हो जाएगा पहली बात कम्मिनिटी ऑफ पर परसन पॉपुलेशन आ गई डिफ डेफिनी टेरेट्री टेरेट में आगी है यानि हमारा करेक्ट टांसवर क्लियर है ठीक है अब हम आगे चलते हैं अगले सवाल में अगले किस्टन में यह स्टेट पीसियस का मलब यह लगा लो जो मैस्दा फॉल्विंग करते हैं तो शीडूल पूछे जाने की संभा होना यह बहुत होती है तो शीडूल हमें पता होने चेवारा के बारा शीडूल पहला है नाइन चीडूल यह हमारे कॉंस्टीक्व प्राइम मेनस्टक लिगा था टख़ूररे सब्सक्तूर द्रब्रा मिनस्ट्र्श का थे तो, इस से एक चीज तो पता होते है नायन शीडूल और इजनली कंस्टिटूशन में नह जो हमने constitution में mention ना करके constitution के पीछे list लगा दी ये list number one, ये list number two, ये list number three तो उसका हमने बोल दिया schedule one, schedule two, schedule three इस तरीके से आठ lists है, आठ schedules है लेकिन amend करके करके आज हमारे पास 12 schedule है तो 9 वाँ schedule पहला question जो इससे related आता है उसके उपर बात करेंगे लेकिन सबसे पहले तो ये आपको बताना है कि 9 जीडियूद किस प्रधान मंत्री के कारिकाल के दोरान, किस प्राइम बिनिस्टर के दोरान जोड़ा गया था, एड़ किया गया था, तो आप बताने की कोशिश कीजिए जवालाल नहरू, लाल बादू, शास्त्री, इंदरा गांदी और मुराजी देशाई, बिलकुल बहुत सारे बच्चों ने सही बताया होगा, ये हमारे फर्स्ट, जो प्राइम बिनिस्टर थे, जवालाल नहरू, उसी ने तोड़ गया, ठीक है, हमने ये जोड़ा कब था, सबसे इंपोर्टन चीज, ये नाइन शेडूल, जब हमने हमारे समविधान में, सबसे पहला समविधान संशोधन, या फर्स्ट, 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 फर्स कौंसे इयर में और मitquin तो जाओ ला लान लहरू राम मिनिस्टर थे आँवामे पाता हो masa है अगला भी शीडूल से एंटी डिफेक्शक्रेंट कौना जूनformation्ट है एंटी डिफेक्शन हमारा 10 चीडूल में आया था 8 चीडूल क्या है language से related है पता होने चीजह सारे थे हलांकि कुरी list है अब यह मुस्त लिस्ट के उपर ही बात करते है ठीक है 10 चीडूल में एंटी डिफेक्शन आया यह हमें पता होना चीड तो हम इसकी list देख लेते हैं, schedules की list के आता है, पहली चीज, first schedule क्या है, states की list है, UTs की list है, की 1, 2, 3, 4, 5, यह हमारे state है, यह हमारी UT है, जब भी कोई state में change आता है, UT में change आता है, तो हम first schedule में change करते हैं, यह question के पूछा जा सकता है, कि जब भी हम state में change कर रहे हैं तो हम कहां पर change करेंगे first schedule में change करेंगे state का नाम change कर रहे हैं तो भी first schedule में change होगा कोई नए state बना तो first schedule में change होगा क्यूकि state की list हुआ पर है second second schedule salaries से related है emolument से related है privil 번ancy 1998 salary किसú की किस Devil in clean कि इसकी नहीं इब इसमें पता होना चीए फ्रेजिडेंट जितने भी हैं यह स्टेटेट में लेजिस्लेटिटिव एसेम्छी सेलरी और इसके अलावा अलावा सुप्रीम कोड के जजञेज के सेलरी और CAG की salary और high court के जज़ेश की salary इनकी salary second schedule में लिखी हुई है इनकी salary second schedule में mention है कि इनकी इतनी salary होगी तो जब भी इनने salary में कोई भी amendment किया रहता है जब भी paralement कहते है कि इनकी salary हम बढ़ा रहे हैं तो second schedule में कि इनकी नहीं है जो important question कुछ है जाता है कि पूछा जाएगा सेकिंड सीडूल में इनकी सेलरी है या नहीं तो किसी भी MP की MLA की मिनिस्टर्स की एलेक्शन कमिशनर की UPSC मेंबर्स की सेलरी इसमें नहीं होती है सिरफ कैग हाई कोट सुप्रीम कोट के जजजेज और जितने भी हाउसेज के जो चेयर परसन है उनकी और प्रेजिडेंट और गवर्नर इनकी सेलरी है थर्ड शेड्योल आता है Ó Черफ से रिलेटेडरी किसी ओध जितने भी मिनिस्टर बंगते हैं सबी मिनिस्टर्स की ठीक है जितने भी election लड़ना चाहते हैं वो election commission के सामने एक ओथ लेके आते हैं तो वो ओथ भी यहाँ पर दी है contestants ठीक है then उसके बाद हम judges जो है Supreme Court High Court के judges जो ओथ लेते हैं CAG जो ओथ लेते हैं इन सब की ओथ यहाँ पर है ठीक है clear अब इसमें किसकी नहीं है President, Vice President और जितने भी यहाँ पर वोथ है न Chairperson, लोकसभा के चेर्मन या जिसे हम कहते हैं Speaker Deputy Speaker, राज्यसभा के चेर्मन Vice Chairman, Deputy Chairman इन सब की ओथ यहाँ पर नहीं है सिरफ इनकी ओथ है ठीक है पढ़ ले न ध्यान से इसको आपको Telegram Channel पर दे रहा हूँ तो ध्यान से इसको पढ़ना Force Schedule, Force Schedule क्या है राज्यसभा में seat किस state से कितनी आएंगी Allocation of states, seats in राज्यसभा, from states and duties किस duty से कितनी seat राज्यसभा के लिए है किस state से कितनी seat राज्यसभा के लिए है ध्यान रखना लोगसभा की seat कौन से राज्यसभा से आएंगी वो किसी भी schedule में नहीं है लोगसभा की seats किसी भी schedule में नहीं है राज्यसभा की है Force Schedule में ठीक है, एक last यह हम देखते हैं कि 5th schedule क्या होता है Scheduled area और schedule tribes के administration का ठीक है और वही 6th schedule भी हम पता होना चीए administration of tribal areas कहां के 4 state असाम, मिगाले, त्रिकुरा और मिजोरा ये 4 state का 6th schedule में है उसके अलावा भारत में जहां कहीं भी North Eastern area में जो tribal area है वो 6th schedule की deal करता है उसके अलावा पूरे भारत में जितने भी tribal areas है scheduled areas है उन सब को 5th schedule deal करता है clear है, ध्यान रहेगा याद परने के लिए मैंने बता दिया है यह important है सबसे याद अगर कोई schedule पूछा जाता है तो 5th schedule, 6th schedule पूछा जाता है ठीक है तो इसलिए दोनों बड़े important हो जाते है 7th schedule division of power union list, state list, concurrent list उसमें क्या-क्या subjects रहेंगे, उस लिस्ट में क्या-क्या item है वो यहाँ पर लिखा हुआ है 7th schedule, division of power ठीक है union list, state list और concurrent list अगला है 8th schedule 8th schedule में languages लिखी गई है officially recognized language कितनी है 22 language है हमारी है अगर हम देखें official language जिसे हम कहते हैं total आजगे time 22 language है जब समिधान बना था 14 language थी हमने amend कर करके उसको किया है हमने सबसे पहले 71st amendment किया जिसमें हमने इससे पहले भी एक किया था ठीक है, यहां लिखानी है तो यह बात है, 71st में हमने तीन जोड़ी थी, कॉमकरी, मनिपुरी और पाली इसको नहीं पूछते हैं पूछा जाता है कि लास्ट में जो amendment हुआ था वह था 92nd constitutional amendment act of 2003, इसमें चार language आई थी बोडो, डॉंगरी, मैजली, सिंथाली यह चार नाम पता होने चीए, लास्ट यह चार एड़ी थी अब उसके आज गहेंगे 96th amendment 2011 में ODIA, ODIA एड़ी नहीं किया पहले इसका नाम ORIA होता था O, R, I, Y, A लेकिन उस भाषा को बदलके ODIA कर दिया है तो वो नाम भी तो चेंज करेंगे ना वो इसलिए वो है तो इसको लो, अगर आप याद ना भी रखो तो चल जाएगा, यह अटा देना, डिलीट कर देना सिरफ 92nd amendment एक्ट इसमें चार एड़ी थी, और उसके बाद से हमारी total language होगी 20 तो आज के टाइम पे 8 schedule में 20 language है, यह पता होना चीए 9 schedule अभी थोड़ी देर पहले मदल बताया 1st constitutional amendment act से आया था land related provisions या और दूसरे provisions उसमें डाले आते हैं ताकि judicial review से बचाया जा सके ठीक है, बहुत लंबा topic है 9 schedule का उसमें बहुत सारे cases हमें पढ़ने कोड़े हैं ठीक है, अभी सिरफ इतना जहां रखी है 10 schedule anti-defection से लेटेड है कब आया? 52nd amendment act of 1985 11 schedule और 12 schedule हमारे local government से लेटेड है 11th है पंचायत से लेटेड और 12th है municipality से लेटेड 11th में 29 subject हैं कहां लेए? इसमें लिखा है, हाँ 29 subject हैं और 12 schedule में हमारे 18 subject होया कौन से आर्टिकल से लेटेड है? 11.243G और 12.243W पंचायत और municipalities से लेटेड आर्टिकल हर भार state pieces में पुझे आते हैं बहुत important है important articles of panchayat and municipalities वो आपको याद करना है जब हम आएंगे उस topic पर तबम करेंगे तो आज के इस वीडियो के लिए हम इतना ही रखते हैं कुछ basic feature हमने पढ़े fundamental rights पढ़ी schedule सारे पढ़ लिए इतना सब कुछ आपको अब याद हो चाना चाहिए इस PPT से इस PDF से जो हम आपको provide करेंगे आपको ये चीज़े भी पता है तो आप बहुत सारे questions solve करता हैंगे जो additional information मैंने लिखवाई है वह बहुत important है वह questions आई हुए हैं जो मैंने आपको बताए है ठीक है तो आज के वीडियो के लिए इतना ये करते हैं next part जब हम लेकर आएंगे उसमें बहुत सारी चीज़ें और include करेंगे आला ऐसे इसके आगे के topics हम include करेंगे और बहुत जल्दी लगबख हर subject को हम यहां का और करेंगे जितना हो पाता है हम HCS का जो भी जो paper होने वाला 11th feb को generally उस तक देखते हैं कितनी हम कर पाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा लोगों को पहुंचे इसके लिए आप अपने दोस्तों में भी इस वीडियो पर शेयर कीजिए लाइक किये जो question पुझा जाता है comments में उसका जवाब दीजिए ताकि आप भी उस चीज़ को जब आप लिखते हैं तो और अच्छे से आपको पता हो जाता है और अच्छे से याद में तो बस आज के वीडियो का हम यह तक करते हैं नेक्स वीडियो फिर मिलते हैं तब तक के लिए thank you take care bye bye